Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी कॉलेज की जिनमें 100 सीट्स रखी गई है। कितनी सीट्स रखी गई है? 100 सीट्स रखी गई है। उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। कितने कॉलेज है जिनमें 100 सीट्स रखी गई है, उनमें कैटेगरी वाइज किस प्रकार डिवाइडेशन है और ऑल इंडिया की सीट उनमें कितनी रखी गई है, सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट्स चैनल पर अगर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर देना। सबसे पहले अपन बात करेंगे राजस्थान में टोटल गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं। तो राजस्थान में टोटल गवर्नमेंट कॉलेज हैं, टोटल गवर्नमेंट कॉलेज जो है कितने हैं, सत्रह गवर्नमेंट कॉलेज है। टोटल गवर्नमेंट सीट कितनी है दोस्तों? तो टोटल गवर्नमेंट सीट्स है इनमें 1208। ठीक है, मैं सभी कॉलेजेस के बारे में एक अल-, अलग प्रॉपर वीडियो बना चुका हूं जिनमें सभी कॉलेजेस का अलग-अलग डिस्कशन कर रखा है, अलग-अलग बात उनको दे रखी है, अलग-अलग कैटेगरी वाइज सीट अलग-अलग बता चुका हूं मैं। ठीक है, आप सभी को ये बात कंफर्म पता होगी, आपने वीडियो भी देखा होगा, नहीं देखा हो तो आप जाके देख सकते हो। अपन टोटल पांच कॉलेज, इन सत्रह कॉलेज में से सत्रह कॉलेज में से पांच कॉलेज ऐसे हैं जिनमें प्रत्येक कॉलेज में सौ सीट है। कितनी सीट है? सौ सीट है। कौन कौन से कॉलेज हैं वो? सबसे पहला आता है आपका एस एम एस, जो एक फुल्ली गवर्नमेंट कॉलेज है, एस एम एस जयपुर। ठीक है, S M S Jaipur, S M S के नाम से एक ज-, झालावाड़ में भी कॉलेज है, वहां पर स्टूडेंट से अप्लाई करते हैं, बट वो गलत है। ठीक है, दूसरा आता है आपका आर एच एस। ठीक है, R H S Jaipur, R H S Jaipur में कितनी सीट्स है? सौ सीट है यहाँ पे। यहाँ पे बीकानेर, जो आपका पी बी एम बीकानेर है उसकी बात करेंगे, बीकानेर यहाँ भी एक बीकानेर में है। ठीक है, दूसरा है आपका कोटा, कोटा, कोटा में कितनी सीट्स है? कोटा में भी सौ सीट है। इसके अलावा जोधपुर, पहले जोधपुर में चालीस सीट हुआ करती थी, लेकिन इस साल से जोधपुर में कितनी सीट हो गई? सौ सीट हो गई। तो जोधपुर, ये पांच जिले हैं या पांच कॉलेज हैं जहां पर बीएससी नर्सिंग की सौ सौ सीट रखी गई है। ठीक है, कितनी कितनी सीट रखी गई है? सौ सौ सीट रखी गई है। इन सौ सीट में से पचास सीट जितनी भी चाहे कोई सा भी कॉलेज हो, चाहे एस एम एस हो, चाहे आर एच एस हो, चाहे बीकानेर हो, चाहे कोटा हो, चाहे जोधपुर हो, इनमें से पचास परसेंट सीट्स तो केवल और केवल फीमेल के लिए है। केवल किसके लिए है? फीमेल के लिए है। इसमें पचास परसेंट सीट में कोई भी नहीं आ सकता, फीमेल ही आएगी। अगर सीट ज़्यादा होती है, ज़्यादा फीमेल अगर अच्छे नंबर वाली होती है तो बॉयज़ की सीट ले लेगी, लेकिन गर्ल्स की सीट कभी भी वो नहीं ले सकते। गर्ल्स की सीट कभी बॉयज़ नहीं ले सकते, गर्ल्स की सीट गर्ल्स के लिए ही रहेगी। बॉयज़ की सीट गर्ल्स ले सकती है, लेकिन बॉयज़ गर्ल्स की नहीं ले सकती। बीएससी नर्सिंग में ध्यान रखना। ठीक है, तो जो प्रत्येक कॉलेज सौ सीट है, यहाँ मैं आपको लिखूंगा कॉलेज का नाम, कॉलेज का नाम यहाँ आपका रहेगा सीट, यहाँ रहेगा टोटल सीट कैटेगरी वाइज और यहाँ पर आपके रहेंगे टोटल कॉलेजेस की सीट, ठीक है। तो आप
तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो, 5 सेकंड के अंदर अंदर उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठवीं से बारहवीं IIT-JEE या NEET का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan other state board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लिख रहे हैं रैंक फर्स्ट। तो आज ही Doubtnut App install करो और अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
ऐसा करते हैं, सबसे पहले एक एक कॉलेज के देख लेते हैं। नहीं, 100 सीट वाले जितने भी कॉलेज है, 5 कॉलेज है, पांचों के अपन देख लेते हैं। तो जनरल कैटेगरी की यहाँ तो कैटेगरी रहेगी, यहाँ आपकी एक कॉलेज में सीट रहेगी, एक कॉलेज में सीट रहेगी, यहाँ 5 कॉलेज में सीट रहेगी, ठीक है, 5 कॉलेज में से, ठीक है। तो एक कैटेगरी वाइज सबसे पहले यूआर कैटेगरी, फिर दूसरी आती है आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, कौन सी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, तीसरी आती है आपकी ओबीसी और तीस चौथी आएगी आपकी एमबीसी, पांचवी एससी और एसटी। इन्हीं कैटेगरी की हम बात करते हैं। इसके अलावा और भी हम बात एसटी की भी बता देंगे, पीडब्ल्यूडी की भी, पीडब्ल्यूएच की भी, पीएच की भी हम बता देंगे। तो सबसे पहले यूआर कैटेगरी की बात करेंगे तो यूआर कैटेगरी की 100 में से 31 सीट जो होती है किसके लिए होती है, 100 में से 31 सीट ही होती है, अ, यूआर कैटेगरी की, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की 9 सीट है, इसके अलावा ओबीसी की जो है 18 सीट रखी गई है और एमबीसी की 4 सीट रहेगी प्रत्येक कॉलेज जिनमें 100 सीट है उन कॉलेजेस की बात यहाँ पर की जा रही है। एससी की यहाँ पर 13 सीट रहेगी और एसटी की केवल 10 सीट यहाँ पर रहने वाली है। तो ये सीटों का डिवाइडेशन हो गया। अगर पांचों कॉलेजों में बात करें तो ये कितनी हो जाएगी, देख सकते हो आप, 155 सीट हो गई, यहाँ पर 45 सीट हो गई और 18 जिनमें सीट है ओबीसी की कितनी सीट हो जाएगी पांचों कॉलेजों की मिला के, तो ये हो जाएगी कितनी 90 सीट ये हो जाएगी और ये कितनी हो जाएगी 20 सीट हो जाएगी एमबीसी की और एससी की कितनी हो जाएगी ये 65 सीट यहाँ पर और ये 50 सीट हो जाएगी, ठीक है। ये तो हो गए। अगर अपन इसको एक कॉलेज की 100 सीटों को अगर अपन जोड़ते हैं तो ये तो 100 सीट हो ही नहीं रही, ये तो अपनी कितनी सीट हो रही 85 ही सीट हो रही है दोस्तों। कितनी सीट हो रही 85 सीट हो रही है। तो 85 सीट में ये डिवाइडेशन किया तब अपने पास ये सीट बचती है, ये 100 नहीं है, 85 का ही योग है। अब इसमें से किस प्रकार अब आपको डिवाइडेशन मिलेगा, तो यूआर कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो, यूआर कैटेगरी से आप क्या करते हो बिलोंग करते हो, एक मिनट इसको क्लियर कर देता हूँ। यूआर कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो क्या करना होगा आपको, ये सीटें हैं और इसी सीटें के अकॉर्डिंग, सॉरी डिलीट हो गई, यूआर की दोबारा लिख रहा हूँ, यूआर की जो है 100 कॉलेज 100 सीट वाले कॉलेजेस की बात मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, 100 सीट वाले की यूआर की है 31, ईडब्ल्यूएस की है, ईडब्ल्यूएस की है 9, ओबीसी की कितनी है, ओबीसी की है 18, एमबीसी की एमबीसी की चार, एससी की तेरह और एसटी की कितनी बच जाती है, एसटी की है बारह, दस सीट, ठीक है। ये सीटों का डिवाइडेशन प्रत्येक कॉलेज में रहने वाला है, जिनमें सौ सौ सीट रखी गई है, चाहे आपका एसएमएस हुआ या फिर RUHS हुआ या फिर कोटा, बीकानेर या जोधपुर, ठीक है। ये जो भी सीटें हैं, जो भी कॉलेज है, इनमें सीटों का डिवाइडेशन इस प्रकार रहेगा। और लास्ट में कौन सा बच जाता है, जोधपुर, जो इसी साल इसमें सीटों की संख्या इंक्रीज की गई है। पहले इसमें सीटों की संख्या चालीस हुआ करती थी, लेकिन इस बार इसमें सौ सीट कर दी गई। तो ये पांच कॉलेज हो गए जहां पर सौ सौ सीट आपके लिए रखी गई है। तो ये सीटों का डिवाइडेशन इस प्रकार रहने वाला है, देख सकते हो आप। अगर आपकी आपकी कैटेगरी रैंक, अगर आपकी कैटेगरी रैंक लगभग कोई आइडिया मैं दे देता हूँ आपकी एस एम एस कॉलेज से आप, एस एम एस कॉलेज से आप क्या करना चाहते हो, बी एस सी नर्सिंग करना चाहते हो, अगर आपकी रैंक है, आपकी रैंक टॉप रैंक, आप टॉप फिफ्टी में आते हो तो आप एसएमएस के लिए एलिजिबल हो सकते हो। टॉप फिफ्टी वाले कैंडिडेट्स एसएमएस के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। बाकी ये तो आप रैंक वाइज अपन अलग वीडियो में बताएंगे, लेकिन इसमें ओनली इतना ही बता पाऊंगा मैं कि आप टॉप फिफ्टी में आते हो तो एसएमएस के लिए एलिजिबल रहोगे। बाकी अब बचती है अदर स्टेट वाले, अदर स्टेट वाले के लिए क्या होगा, अदर स्टेट वालों के लिए क्या होगा, आपको किस प्रकार कॉलेज जो भी प्रेफरेंस रहेगी, प्राथमिकता रहेगी, किस प्रकार आप दोगे, किस प्रकार कॉलेज में काउंसलिंग करवाओगे, आप चैनल पर जुड़े रहना, घबरा के जाना मत, क्योंकि चैनल पर आपको इन्फॉर्मेशन टाइम से पूरी मिलेगी। तो इसी चैनल पर आपको बताया जाएगा किस प्रकार आपको कॉलेज भरना है, कैसे काउंसलिंग करवानी है। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि हर इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट टाइम से टाइम दिया जाएगा। अदर स्टेट वाले जो भी कैंडिडेट्स है, मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि अदर स्टेट की कितनी सीट्स है, कोटा, एसएमएस और जोधपुर, बीकानेर, RUHS, इन कॉलेजेस में अदर स्टेट की कितनी सीट्स है, मतलब अदर स्टेट की नहीं बोलेंगे उसको, ऑल इंडिया की बोलेंगे। ऑल इंडिया, ऑल इंडिया मतलब राजस्थान प्लस अदर स्टेट, यानी कि राजस्थान को भी इसमें इंक्लूड किया जाए, क्योंकि ऑल अदर स्टेट की सीट नहीं बोल सकते इसे, ऑल इंडिया की सीट इसे बोलेंगे। तो ऑल इंडिया की सीट में राजस्थान और अदर स्टेट को भी कंडक्ट कन्वर्ट सॉरी कन्वर्जन या जोड़ा जाता है, इसमें शामिल किया जाता है। तो शामिल में जो ये रहेगा, ये दोनों की सीट रहेगी मिलाकर प्रत्येक कॉलेज में पंद्रह सीट से, यानी कि जो पांच कॉलेज है इन पांचों कॉलेज में प्रत्येक एक एक कॉलेज में पंद्रह पंद्रह सीट रखी गई है। टोटल एक सौ, टोटल कितनी हो गई, पाँच इंटू सेवेंटी फाइव, पिचहत्तर सीट जो है किसकी रखी गई, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स के लिए रखी गई। अगर राजस्थान का कोई स्टूडेंट्स है जिसके अगर जिसके नंबर जनरल के बराबर आ रहे हैं तो उसको पहले उसको प्राथमिकता दी जाएगी कि अदर स्टेट की सीट को भरा जाए, ऑल इंडिया की सीट को भरा जाए। तो ऑल इंडिया की सीट को भरने के लिए राजस्थान के और आउट ऑफ राजस्थान के कैंडिडेट्स को शामिल किया जाता है। आप सभी लोग जानना चाहते होंगे कि प्राइवेट कॉलेज की फीस क्या रहती है, गवर्नमेंट कॉलेज की फीस क्या रहती है, सारी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलेगी। आप सभी बस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। आज आपके लिए प्राइवेट कॉलेजेस की फीस का वीडियो आएगा, कितने बजे, शाम को सात बजे तो नहीं आएगा, जब भी आएगा आपको इन्फॉर्म कर दिएगा। अगर आज नहीं आएगा तो कल आ जाएगा, लेकिन आज पहले आंसर किया जाती है तो सबसे पहले उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज, जो अपना है आज सात बजे मैं एक जीके की क्लास आपके लिए ला रहा हूँ, राजस्थान जीके की एक स्पेशल क्लास आपके लिए ला रहा हूँ। अगर आपको वो अच्छी लगती है तो राजस्थान जीके की, और राजस्थान जीके की तो बस ओनली डेमो है। उसके बाद आपके लिए पहले जब तक आपका एनवीएस लैब असिस्टेंट का एग्जाम है, एनवीएस लैब असिस्टेंट के लिए ही पहले क्लासेज करवाएं, क्योंकि नौ मार्च को, नौ मार्च से बारह मार्च के बीच में आपका एग्जाम हो रहा है एनवीएस लैब असिस्टेंट का। इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो फिर दोबारा से आज आएगा, शाम को आठ नौ बजे के आसपास वीडियो अपलोड मैं कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में मैंने ये बताया कि आपकी जो कॉलेजेस में सीटों की संख्या है वो इतनी रहने वाली है, पंद्रह सीट ऑल इंडिया के लिए बचती है और पचासी सीट किसके लिए, राजस्थान वालों के लिए ही होती है, ओनली जो यहाँ के बोनाफाइड होते हैं उनके लिए होती है। टोटल पाँच कॉलेज है जिन्हें सौ सौ सीट्स है, यानी कि पाँच सौ सीटों में से पाँच सौ सीटों में से पिचहत्तर सीट जो होती है वो ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए होती है। बाकी जो बच जाती है चार सौ पच्चीस सीट्स वो किसके लिए रहती है, राजस्थान वालों के लिए रहती है। ठीक है, जितने भी सीट्स में पचास परसेंट सीट्स किसके लिए होती है, फीमेल के लिए रिजर्व होती है, ये बात आपको पता है। लेकिन अब यहाँ पर एक डाउट आएगा कि पीएच कैटेगरी की क्या है, पीएच कैटेगरी की क्या है। तो आपके अगर मान लो आप ओबीसी के कैंडिडेट हो, ओबीसी के कैंडिडेट हो और आपकी अट्ठारह सीट है, अट्ठारह सीट ओबीसी की बचती है, तो इस अट्ठारह का पाँच परसेंट आप निकाल लेना। अट्ठारह का पाँच परसेंट लगभग कितना आता है, लगभग एक सीट के आसपास आपका आता है। कितना आता है, एक सीट के आसपास आपका आता है। तो एक ओबीसी में एक सीट जो होगी वो किसके लिए रहेगी, पीएच कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व रहने वाली है। ठीक है, तो इसमें से बस जितनी भी सीट आपकी आती है, जैसे कि मान लो यूआर कैटेगरी के आप बंदे हो, यूआर कैटेगरी में इकतीस सीट्स रखी गई है और यूआर कैटेगरी का पाँच परसेंट कितना होगा, यूआर कैटेगरी का पाँच परसेंट लगभग एक पॉइंट, एक पॉइंट पचपन के आसपास होगा। तो ये आपकी सीट और रहेगी किसके लिए, एक पॉइंट पचपन यानी कि दो सीट आपकी पीएच कैंडिडेट्स के लिए रहती है। तो आप घबराए ना, ओबीसी और उनकी पीएच कैंडिडेट की मैं सीट बता चुका हूं। इसी प्रकार सीटों का डिवाइडेशन करके वो पीएच कैटेगरी में कैंडिडेट को अलॉट करते हैं। ठीक है, पाँच परसेंट आरक्षण है किसको, पीएच, पीएच फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट को पाँच परसेंट आरक्षण रखा गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना और अपने एक बार सारे फ्रेंड्स में शेयर कर देना। बिल्कुल हर एक चीज़ आपको सबसे पहले समझा कर बताई जाती है, चाहे आप मानो या मत मानो, बट आपको माइंड में उस चीज़ को फिट किया जाता है, उसी के बाद कुछ नई बात की जाती है। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर्स।